हाय डियर फ्रेंड, आप सभी पढ़ रहे हैं SOIL MECHANICS और SOIL MECHANICS में आज हम पढ़ने वाले हैं I.S classification of soil. इसके प्रीवियस वीडियो में आपने देखा था कि उसके कई सारे मेथड हैं, तो मैं I.S classification बता रहा हूँ उसका, ठीक है। और I.S classifications में आपको, और ये जो, अ, मेथड है ये मैंने पहले ही बताया था कि बेस्ड ऑन पार्टिकल साइज के बेस पे है, ठीक है। तो देख सकते हैं यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट आपको सॉइल के नेम दिख रहे हैं, ठीक है। डिफरेंट डिफरेंट, जैसे कि ये क्ले है, सिल्ट है, फिर सैंड में फाइन, मीडियम और coarse है, ठीक है। फिर बाद में ग्रेवल में भी फाइन और coarse है, फिर कोबल है और बोल्डर है, ठीक है। इसकी साइज़ अगर आपको जाननी है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अगर क्ले की साइज़ अगर बतानी है, सिर्फ क्ले की, क्ले की बात कर रहा हूँ, तो 0.002 mm से कम, 0.002 mm की बात कर रहा है यहाँ पर। तो जहाँ पर भी 2 माइक्रोन से, ठीक है, इसको 2 माइक्रोन भी बोल सकते हैं, ठीक है, 2 माइक्रोन से अगर कम पार्टिकल साइज है तो वो क्ले कहलाएगा, ठीक है, 2 mm से कम, 2 mm याद रखना, ठीक है। फिर बाद में 75 माइक्रोन से, देखो अभी सिल्ट की साइज कहाँ से कहाँ तक रेंज कर रही है, 2 माइक्रोन से 75 माइक्रोन तक, ठीक है। सिल्ट की साइज जो है 2 माइक्रोन से 75 माइक्रोन तक ये सिल्ट की साइज बता रही है। सैंड में आप देखोगे तो 0.75 माइक्रोन से लेके 4.75 mm तक, ठीक है। मैंने ये सारे mm में लिखा है, लेकिन माइक्रोन को कैसे mm में कन्वर्ट करते हैं वो चीज़ें भी मैं यहाँ पर बता देता हूँ। देखो यहाँ पर मैं यहाँ पर ही बता रहा हूँ, देखो 1 म्यू इक्वल टू, ध्यान देना, 1 म्यू इक्वल टू कितना होता है, ten raise to power minus six metre होता है, ठीक है, ten raise power minus six metre होता है। अगर मीटर को मैं एम एम में कन्वर्ट करता हूँ, ये ten raise power minus six है और मीटर एम एम में कन्वर्ट होता है तो 1000 होता है, ten raise power three M M, यहाँ पे एम एम हो गया। अभी ये अगर कैंसिल होता है तो कितना आ जाएगा, ten raise power minus three M M हो जाता है, ठीक है। तो माइक्रोन को अगर एम एम में चेंज करना है तो आपको 1000 से उससे डिवाइड करना पड़ेगा, तो जो वैल्यू आएगी वो एम एम में हो जाएगी, ठीक है। अगर माइक्रोन दिया हुआ है तो उसको 1000 से डिवाइड कर दो तो एम एम में आ जाता है। तो ये कॉन्सेप्ट थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे। तो मैं बता रहा था कि आप साइज़ की, सैंड की जो साइज़ है, देखो सैंड में भी 3 टाइप के हैं, फाइन, मीडियम और coarse. लेकिन सैंड की रेंज कहाँ से है, देखो 0.075 mm से लेके यहाँ से लेके यहाँ तक है, ठीक है। 0.75 mm से लेके, सॉरी, जीरो पॉइंट, हाँ, जीरो सेवन फाइव एम एम से लेके 4.75 mm तक सैंड बता रहा है। उसमें भी फाइन, मीडियम, coarse हैं। फाइन की साइज़ कितनी है, zero point Zero point four two five M M से अगर कम है, ठीक है, और zero point zero seventy five M M तक है तो फाइन सैंड होगा। Zero point four two five से लेके टू एम एम तक मीडियम होगा और टू एम एम से लेके four point seven five M M coarse sand होगा, ठीक है। सेम वही ग्रेवल में भी देख सकते हैं कि फाइन और coarse है जो 20 एम एम तक हो, 4.75 mm से और 20 एम एम के बीच का अगर सॉइल है, ठीक है, तो फाइन ग्रेवल होगा और 20 एम एम से 80 एम एम तक है तो वो coarse ग्रेवल होगा। फिर बाद में 80 से 300 होगा तो कोबल और उससे ज़्यादा होगा तो बोल्डर, ठीक है। ये याद रखेंगे, ये पॉइंटों को याद रखें कि ग्रेवल का साइज देखो 4.75 mm से ज़्यादा होगा और 80 mm से कम वाले जो साइज बताएंगे वो ग्रेवल बताएगा, 80 से ज़्यादा और 300 से कम कोबल बताएगा और बोल्डर 300 से ज़्यादा होगा तो बोल्डर बता देगा, ठीक है। ये पॉइंट लिख लो कि ताकि आपका कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर हो जाए कि क्ले की साइज़ 2 माइक्रोन से कम होती है, याद रखना। 2 मैक्सिमम क्ले की साइज होती है और 2 माइक्रोन होती है। ये क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। अगर जूनियर इंजीनियर का देखोगे तो ये ऐसे क्वेश्चन पूछ लेते हैं, ऐसे ही क्वेश्चन पूछते हैं। तो ये पॉइंट, ये वाला जो चार्ट है ना, ये जो मैंने बनाया है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। बस यहाँ पर घुमा फिरा के, इसी में घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछ लेता है, पूछ लेगा यहीं पे आपका सिल्ट का मिनिमम साइज क्या होगी, तो सिल्ट का मिनिमम साइज और क्ले का मैक्सिमम साइज एक ही होगा, ठीक है। सिल्ट का मिनिमम साइज 2 माइक्रोन और क्ले का मैक्सिमम साइज 2 माइक्रोन। ये पॉइंटों को ध्यान में रखना, ठीक है। इसे ही घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। आगे मैंने डिफरेंस बताया है, ये क्वेश्चन भी पूछा हुआ है, ठीक है। आप अपने क्वेश्चन पेपर को देखिए, ये ऐसे क्वेश्चन भी पूछे हैं कि coarse grain soil और fine grain soil में डिफरेंट। तो इसके प्रीवियस वीडियो में मैंने एक तो डेफिनेशंस बताए थे कि coarse grain soil जो होता है, in this soil more than 50% of the total material by weight is larger than 75 micron. उसके जो 50% जो मटेरियल होंगे वो लार्जर होंगे 75 माइक्रोन से, और फाइन ग्रेन में 50% से ज़्यादा मटेरियल क्या होंगे, स्मॉलर होंगे 75 माइक्रोन से, ठीक है, स्मॉलर होंगे thirty, seventy five micron, seventy five micron से 50% से ज़्यादा कम होंगे साइज, और 50% से ज़्यादा अगर साइज अगर मिल जाती है 75 माइक्रोन से तो वो coarse ग्रेन बताएगा। दूसरा क्या बताया है, दूसरा आप यहाँ पे देख सकते हैं, फॉर एग्जांपल जैसे कि coarse ग्रेन में सैंड आ जाता है, ग्रेवल आ जाता है, कोबल आ जाता है, बोल्डर आ जाता है। अभी हमने यहाँ पे ऊपर ही देखा, इसमें क्या क्या आ जाता है, क्ले आता है, सिल्ट आता है और फाइन सैंड आता है। ये तीन पॉइंट आते हैं fine grain soil में। नेक्स्ट पॉइंट की अगर मैं बात करूं, थर्ड वाला जो पॉइंट बोल रहा है कि this soil are cohesionless. पहले भी मैंने बताया था कि ये जो हैं वो कोहेजन लेस हैं, ठीक है। और ये जो सॉइल हैं क्ले और सिल्ट, ये कोहेजिव सॉइल हैं, ये कोहेजन लेस है और ये कोहेजिव है, ठीक है।
फोर्थ पॉइंट की अगर मैं बात करूँ कि this soil does not possess plasticity property and call non plastic soil, ठीक है। ऐसे टाइप के जो सॉइल हैं वो प्लास्टिसिटी प्रॉपर्टी जो होती है उसको शो नहीं करते हैं, ठीक है। नॉन प्लास्टिक सॉइल इसीलिए इनको बोला जाता है। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे कि फाइन ग्रेन में, तो फाइन ग्रेन प्लास्टिसिटी प्रॉपर्टीज को शो करता है, ठीक है, प्लास्टिसिटी प्रॉपर्टीज को शो करता है। वहीं क्वेश्चन नंबर फाइव को अगर हम देख रहे हैं तो क्वेश्चन नंबर फाइव क्या बोल रहा है? क्वेश्चन नंबर फाइव ये बोला है कि this soil contain very small amount of adsorbed water. अभी एड्जॉर्ब क्या होता है वो भी चीज़ें मैं बताऊंगा, बिकॉज क्यों कि electrochemical force between the soil particles are very small. जो सॉइल के पार्टिकल्स हैं, ठीक है, सॉइल के पार्टिकल्स जो हैं वो बहुत ही स्मॉल हैं, जिसके कारण उसमें इलेक्ट्रोकेमिकल फोर्स जो है वो बहुत ही कम होता है, ठीक है। यहाँ जो पॉइंट ये बोल रहा है, देखो ध्यान से समझो कि ये सॉइल पार्टिकल के बीच में जो इलेक्ट्रोकेमिकल फोर्स जो होता है ना वो बहुत कम होता है कंपेयर टू फाइन सॉइल। जो fine grain soil है उनके बीच में इलेक्ट्रोकेमिकल फोर्स जो होता है ना वो बहुत ही स्ट्रांग होता है, ठीक है। अभी एडजॉर्ब क्या होता है? एडजॉर्ब मतलब जो सॉइल पार्टिकल है ना उसके चारों तरफ एक वाटर का फिल्म बन जाना, ठीक है। मतलब देखो एडजॉर्ब का मतलब होता है कि वॉइड्स को फिल करना, ठीक है, उसके अंदर वॉइड्स जो है वो फिल करना। लेकिन एब्जॉर्ब एडजॉर्ब की बात करें तो वो जो सॉइल के पार्टिकल है उसके ऊपर एक फिल्म बना देता है, वाटर की एक फिल्म बना देता है, उसी को बोला जाता है एडजॉर्ब, ठीक है। और ये स्मॉल अमाउंट ऑफ एडजॉर्ब इसलिए होता है इसमें क्योंकि इसके जो इलेक्ट्रिकल केमिकल फोर्स जो होते हैं इसके पार्टिकल्स के बीच का वो बहुत ही कम होता है इसके कारण, ठीक है। तो आशा करता हूँ ये सारे पॉइंट आपको समझ में आ गए होंगे। सेम वही पांचवा का देखो fine grain soil में भी यही बात हुई है। देखो यहाँ पर ये जो बता रहा हूँ फाइन ग्रेन, ये coarse ग्रेन, तो इसमें भी वही पॉइंट है कि इसमें स्ट्रॉन्ग क्यों होता है, क्योंकि इसके पार्टिकल क्या होते हैं, स्मॉल होते हैं, और स्मॉल होने के कारण इसके बीच में large amount of adsorb water मिल जाता है, ठीक है। तो चलिए देखते रहिए और अपने दोस्त मित्र जो भी हैं उनको शेयर कर लीजिए कि ताकि वो भी इसका बेनिफिट ले सकें। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा और भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपको और आपके दोस्त को बेटर बना सकता है और आप एग्ज़ाम अच्छे से क्लियर कर सकते हैं। तो देखते रहिए और कोई डाउट हो तो मेरे व्हाट्सअप नंबर पे कमेंट पोस्ट कर दीजिए, मैं वो डाउट क्लियर कर दूंगा। So thank you for watching this video.